Hello guys welcome to my YouTube channel पिछले वाले वीडियो में हमने जो है मीसॉन्स octet के बारे में देखा था और मैंने बोला था आपको बेरियन octet और बेरियन डुप्लेट ये मैं अगले वीडियो में आपको समझाऊँगी। तो आज इसी टॉपिक को आगे कंटिन्यू करते हैं और चलिए आज का वीडियो जो है स्टार्ट करते हैं। देखिए baryons में आपके क्या क्या पार्टिकल्स आते हैं? प्रोटॉन न्यूट्रॉन या आपके sigma plus sigma zero sigma negative cascade negative cascade zero और लैम्डा ज़ीरो इस तरीके से ये आपके पार्टिकल्स आते हैं। यहाँ पर हमने, ये मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी थी, जैसे इस एक्सिस में हमने क्या लेना है I three third component of isospin इस एक्सिस पे हमने क्या लेना है वाई यानी कि आपका hyper charge B plus S इस तरीके से हमने लेना है। तो यहाँ पे देखिए, ये दोनों एक ही न्यूक्लियॉन्स करके आता है तो इसको हम ये बोलते हैं कि ये क्या है डुप्लेट डुप्लेट है, यानी कि ये क्या करें, इनकी मल्टीप्लिसिटी क्या है टू है। यहाँ पे अगर हम जो है सिग्मा की बात करते हैं सिग्मा क्या है आपके पास? सिग्मा पॉजिटिव, सिग्मा ज़ीरो और सिग्मा नेगेटिव, यानी कि ये क्या है आपकी ट्रिपलेट। इसी तरीके से कास्केड आपका क्या हो गया? ये हो गया आपका टू है इसकी मल्टीप्लिसिटी, और ये क्या हो गया आपका सिंगलेट है, तो ये क्या हो गया आपका ज़ीरो। ज़ीरो है तो यहाँ पर इसका चार्ज भी ज़ीरो है, इसके लिए जो आई की वैल्यू आएगी वो भी ज़ीरो आ गई, और इसके लिए जो I three की वैल्यू आएगी वो भी ज़ीरो आ गई, ठीक है। स्ट्रेंजनेस इसके लिए ध्यान रखना कि माइनस वन होती है, और ये baryons हैं तो इनके लिए बेरियोनिक नंबर सबके लिए क्या होगा, वन होगा। तो वन माइनस वन, ये जो वाई की वैल्यू क्या निकल कर आई, ज़ीरो निकल कर आई। इसके बाद हम ऊपर वालों के लिए जो है इन्हें सॉल्व करके देख दिखाते हैं आपको कि कैसे इनकी वैल्यू निकल कर आती है। सबसे पहले अगर मैं जो है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन यानी कि न्यूक्लियॉन्स की बात करूं तो ये डबलेट थे, तो two I plus one equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, टू आ जाएगा। तो I equal to आपके पास कितना आ जाएगा यहाँ पे, हाफ आ जाएगा, ठीक है, वन और ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या आ गया, एक आ गया आपका पॉजिटिव का हाफ, एक आ गया आपका नेगेटिव का हाफ। आपके पास क्या कहते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन पॉजिटिव और न्यूट्रॉन की कोई चार्ज नहीं होता। प्रोटॉन के लिए जो I three की वैल्यू हो गई वो हो गई प्लस का हाफ, और न्यूट्रॉन के लिए जो आई की वैल्यू हो गई वो क्या हो गई, माइनस का हाफ, यानी कि I three की वैल्यू, सॉरी आई की वैल्यू दोनों के लिए सेम रहेगी और वो आ रही है आपकी हाफ। देखिए यहाँ पे लिख दिया आई की वैल्यू दोनों के लिए हाफ हाफ हो गई, और I three की वैल्यू प्रोटॉन के लिए हाफ हो गई और न्यूट्रॉन के लिए माइनस हाफ हो गई। इनके लिए स्ट्रेंजनेस ज़ीरो होता है। बी की वैल्यू आपकी क्या होती है, बेरियन है तो वन हो गई, तो आपका क्या आ गया बी प्लस एस वन, और ये भी क्या आ गया वन यहाँ पर आ गया। इसी तरीके से सिग्मा के लिए अलग अगर हम कैलकुलेट करें तो ये क्या होता है आपका ट्रिपलेट था, तो two plus one equal to three. यहाँ पे आई की वैल्यू आपके पास कितनी निकल कर आ गई, यहाँ पे वन निकल कर आ गई। तो एक क्या होगा आपका माइनस हाफ, एक होगा जीरो, सॉरी एक होगा आपका माइनस वन, एक होगा जीरो और एक होगा आपका प्लस का वन। तो जो सिग्मा पॉजिटिव है उसके लिए क्या हो गया प्लस वन, सिग्मा जीरो के लिए आपके I three की वैल्यू जीरो और सिग्मा जो आपका नेगेटिव है उसके लिए माइनस वन। तो देखिए यहाँ पे आई की वैल्यू तो सबके लिए वन निकल कर आई तो हमने वन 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 रख दी। I three की वैल्यू क्या निकल कर आई? सिग्मा पॉजिटिव के लिए प्लस वन, सिग्मा ज़ीरो के लिए ज़ीरो और सिग्मा माइनस के लिए क्या निकल कर आई? माइनस वन। इनके लिए स्ट्रेंजनेस ध्यान रखना कि क्या होती है? माइनस वन माइनस वन और माइनस वन, इस तरीके से इनके लिए स्ट्रेंजनेस होती है। तो बेरियन है तो बेरियोनिक नंबर वन हो गया और वाई की वैल्यू इनके लिए क्या आ गई? ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि plus one minus one zero ही होता है, ठीक है। कास्केड की अगर हम बात करें तो कास्केड क्या है आपके पास? डबलेट है, तो इसके लिए भी क्या आएगी वैल्यू? हाफ़ आएगी, ठीक है। आई की वैल्यू दोनों के लिए क्या आ गई? हाफ़ आ गई। एक होता है आपका पॉजिटिव हाफ़, एक होगा आपका नेगेटिव हाफ़। तो नेगेटिव वाले के साथ आप नेगेटिव हाफ़ दे दीजिए I three की वैल्यू में, और ज़ीरो के साथ आप इसका पॉजिटिव हाफ़ दे दीजिए, तो ये क्या हो गई आपकी हाफ़। स्ट्रेंजनेस याद रखना कि क्या होती है? Minus two minus two. Baryon है तो बेरियोनिक नंबर वन हो गई, तो आपका ये कितना आया? माइनस वन और माइनस वन। यहाँ पे अगर हम जब इसे प्लॉट करते हैं, देखिए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए I three की वैल्यू यहाँ पे कितनी है? हाफ़ और माइनस हाफ़। हाफ़ और यहाँ पे प्रोटॉन के लिए देखूँ तो हाफ़ और वाई की वैल्यू वन, तो ये रहा आपका हाफ़, ये रहा वाई की वैल्यू वन। इसी तरीके से न्यूट्रॉन के लिए क्या है? माइनस हाफ़ और वाई की वैल्यू वन, तो ये यहाँ पर आ गई। ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मैंने यहाँ पे रख दिए, डॉट से आपको पता ही है कि ये क्या दिखा रहा है, आपका पार्टिकल्स दिखा रहा है। अगर मैं फिर जो है sigma plus sigma zero sigma minus की बात करूँ, I three की वैल्यू सिग्मा प्लस के लिए वन है और इसके लिए ज़ीरो, तो वन और ज़ीरो, सिग्मा जो ज़ीरो है उसके लिए क्या है? I three की वैल्यू है ज़ीरो और वाई भी क्या है? ज़ीरो। सिग्मा माइनस की बात करें तो यहाँ पे जो है I three की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो, और जो वाई की वैल्यू यहाँ पे निकल कर आ रही है वो कितनी निकल कर आ रही है? सिग्मा में I three की वैल्यू, सॉरी सिग्मा में I three की वैल्यू माइनस वन और ये क्या हो गया आपका? ज़ीरो, तो ये कितना हो गया? माइनस वन ज़ीरो, ये यहाँ पर आ गया। कास्केड के लिए क्या हो गया आपका? Minus half minus one, cascade negative के लिए तो माइनस हाफ माइनस वन ये रहा। कास्केड ज़ीरो के लिए ज़ीरो और माइनस वन, तो ये आया आपका यहाँ पे। अच्छा I three की वैल्यू, सॉरी I three की वैल्यू यहाँ पे कितनी है? हाफ और माइनस वन, तो ये प्लस हाफ और माइनस वन, ये यहाँ पे क्या आ गया? कास्केड नेगेटिव, और सब इसके लिए ज़ीरो है तो ये यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे ज़ीरो पे आ गया। फिर आपको पता ही है हॉरिजॉन्टल लाइंस में क्या होती है आपकी स्ट्रेंजनेस सेम रहती है, तो जो पहले हॉरिजॉन्टल लाइन पे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पड़ रहे हैं इनके लिए क्या है? स्ट्रेंजनेस ज़ीरो है। इसी तरीके से sigma negative, sigma zero, sigma positive आपकी इनके लिए क्या आ रही है यहाँ पे वैल्यू क्या आ रही है स्ट्रेंजनेस की, वो आ रही है आपकी माइनस वन। और जो यहाँ पे आपके कास्केड नेगेटिव और कास्केड ज़ीरो बचे इसके लिए जो आपकी वैल्यू आ रही है स्ट्रेंजनेस की वो कितनी आ रही है? माइनस टू। और जो बीच में आपके पार्टिकल्स हैं जैसे लैम्डा है इसकी भी वैल्यू क्या है आपकी स्ट्रेंजनेस की, इसकी वैल्यू भी क्या है आपकी यहाँ पे माइनस वन। अब यहाँ पे देखिए ये बात होगी, अब हम बात करते हैं चार्ज के लिए। तो ये जो इस तरीके से डायगोनल में जा रहे हैं इनके लिए चार्ज क्या रहता है आपका, सेम रहता है। तो प्रोटॉन और सिग्मा पॉजिटिव वन चार्ज हो गए, बाकी इसमें जो आए इनके चार्ज जीरो हो गए और इसमें जो आए आपके इनके चार्ज क्या हो गए, माइनस वन। ये हो गए आपकी किसकी बात, baryons octet की। अब आते हैं आपके बाद हम बेरियन डुप्लेट में। इसमें ध्यान रखना जो हम यहाँ पे लेते हैं वो लेते हैं रेजोनेंस baryons, ठीक है। रेजोनेंस baryons क्या होते हैं, इनकी लाइफ टाइम बहुत ही कम होती है और एक तरीके से baryons ही होते हैं, आप ये मान के चलिए। तो इनकी लाइफ टाइम बहुत ज़्यादा कम होती है। इसमें आपके क्या क्या पार्टिकल्स आते हैं, delta plus plus, delta plus, delta zero, delta minus. यहाँ पे ये क्या है आपका, sigma plus, sigma zero, sigma minus, cascade negative और कास्केड जीरो। इस तरीके से ये आपका आया। इसके लिए देखिए चार्ज यहाँ पे टू हो गया, इसके लिए वन हो गया, इसके लिए चार्ज जीरो हो गया, माइनस माइनस वन हो गया, प्लस है तो प्लस का one, zero zero, sigma minus minus one और सिग्मा माइनस है तो नो सॉरी कास्केड माइनस है तो माइनस वन और कास्केड जीरो है तो जीरो। उसके बाद एक ओमेगा नेगेटिव भी यहाँ पे होता है, उसके लिए क्या हो गई ये वैल्यू माइनस वन यहाँ पे आ गई। अब हमने यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, आई की वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करनी है। तो जो डेल्टा होते हैं इसके लिए मल्टीप्लिसिटी होती है आपकी फोर, तो two I plus one equal to कितना हो गया आपके पास फोर। तो two I equal to three, I equal to कितना हो गया आपके पास थ्री बाई टू। तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, minus three by two, minus one by two, zero, plus one by two और माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। इस तरीके से आपके यहाँ पे प्लस का थ्री बाई टू, इस तरीके से आपके यहाँ पे क्या निकल कर आएगी, वैल्यू निकल कर आएगी। तो जो डेल्टा प्लस प्लस है उसके लिए I three की value three by two, delta plus है उसके लिए I three की वैल्यू हाफ, डेल्टा जीरो के लिए माइनस हाफ, डेल्टा नेगेटिव के लिए थ्री बाई टू। आई की वैल्यू सबके लिए क्या आ रही है थ्री बाई टू, और स्ट्रेंजनेस यहाँ पे क्या आ रही है सबके लिए जीरो होती है, और baryons हैं तो बेरियोनिक नंबर वन हो गया, वन प्लस जीरो वन, ठीक है। I three और वन इनके बीच में हमने ग्राफ बनाना है। तो I three कितना है थ्री बाई टू, ठीक है। I three यहाँ पे आए हम थ्री बाई टू और जो वाई है ये कितना है वन है, तो यहाँ पे हमारा क्या आ गया डेल्टा प्लस प्लस। इसके लिए क्या है हाफ और वन, तो हाफ और वन ये क्या आ गया आपका डेल्टा प्लस, माइनस हाफ और वन, माइनस हाफ और वन, यहाँ पे क्या आ गया आपका डेल्टा जीरो। ये क्या है थ्री बाई टू और वन, तो थ्री बाई टू ये रहा, वन हमारा यहाँ पर आएगा ये वाला पॉइंट, तो ये क्या आ गया डेल्टा माइनस। इस तरीके से आपका ये आ गया। इसके बाद हमने यहाँ पर के लिए अभी ऊपर जो सॉल्व करते हैं सेम वैसे ही यहाँ पर भी आता है आपका, ठीक है। तो देखिए वहां पे क्या आ रहा था आपका, इसके लिए प्लस वन आ रहा था, इसके लिए जीरो आया था, इसके लिए माइनस वन आया था। I three की वैल्यू इसी तरीके से आ रही थी और सेम वैसे ही हमने यहाँ पर इसे आपको चार्ज जो है रख के आप इसे रख लेंगे। देखिए ये वन है, इसके लिए क्या है जीरो, सिग्मा प्लस के लिए वन और जीरो। इसी तरीके से सिग्मा जीरो है, इसके लिए क्या है आपका जीरो जीरो, इसके लिए क्या है माइनस वन और जीरो।
कास्केड नेगेटिव और कास्केड ज़ीरो, इसका भी आप सेम वैसे ही निकाल लेंगे। यहाँ पे क्या है आपका, इसके लिए माइनस हाफ़ और वन, ठीक है। तो ये आप गए माइनस हाफ़ पे, ये आया आपका माइनस हाफ़ और माइनस वन, सॉरी, तो ये कितना आया आपका कास्केड नेगेटिव। इसके लिए क्या आया आपका प्लस हाफ़ और माइनस वन, तो ये आया आपका प्लस हाफ़ और नीचे आया आपका माइनस वन, यहाँ पे आपका क्या आ गया कास्केड ज़ीरो। बाकी बचा ओमेगा, इसके लिए चार्ज तो माइनस वन हो गया, सिंगलेट है तो ये ज़ीरो हो गया, I three की वैल्यू भी ज़ीरो हो गई। इसके लिए जो स्ट्रेंजनेस होती है वो होती है माइनस थ्री, और बेरियन है तो बेरियोनिक नंबर वन हो गया, और ये कितना हो गया आपका टोटल यहाँ पे कितना आ गया Y plus S equal Y equal to B plus S, ये कितना आ गया माइनस टू। तो यहाँ पे आपने जो है इसे रखा ज़ीरो और माइनस टू के बेसिस पे यहाँ पे रखा, तो ये पॉइंट कुछ इस तरीके से आ गया। यहाँ पे क्या दिख रहा है, एक ट्रायंगल की तरह यहाँ पे दिख रहा है। चीजें सेम वैसी होंगी। ये वाली लाइन जो आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसमें क्या होगी आपकी स्ट्रेंजनेस सेम होगी, जैसे पहली हॉरिजॉन्टल लाइन में सब पार्टिकल्स के लिए स्ट्रेंजनेस क्या होगी, ज़ीरो होगी, यहाँ पे माइनस वन होगी, इसके लिए माइनस टू होगी, इसके लिए इस वाली लाइन के लिए माइनस थ्री होगी। और जो इस तरीके से आपकी जो डायगोनल्स में जा रही हैं इनके लिए आपका क्या होगा, चार्ज सेम होगा। तो ये क्या हो गया, जैसे यहाँ पर के लिए चार्ज टू हो गया, इसमें जो पार्टिकल्स आ रहे हैं इसके लिए प्लस वन है, इसके लिए भी प्लस वन है तो वन हो गया, इधर ज़ीरो, ये भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो तो चार्ज ज़ीरो हो गया। इधर भी आप देखेंगे तो चार्ज क्या हो रहा है, माइनस वन आ रहा है। इस तरीके से ये हो गया। तो इसमें क्या है, पहले जब कई ये बनाए baryons octet और baryons duplet ये बनाए, तो कुछ पार्टिकल्स वहाँ पे जो है आपके ढूंढे नहीं गए थे, मतलब उस टाइम पे मिले नहीं थे, तो उन्होंने जो है उस पार्टिकल्स की प्रिडिक्शन की थी कि यहाँ पे इस तरीके का पार्टिकल्स आना चाहिए। एक तरीके से ये क्या कर रहा है आपका सेम पीरियोडिक टेबल जैसा ही यहाँ पे चल रहा है। जैसे वहाँ पे क्या हो रहा था आपका प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन से मिलकर आपके बनते थे, तो यहाँ पे क्या हो रहा है आपके उसी तरीके से चार्जेस और स्ट्रेंजनेस में देखिए किस तरीके से आ रहा है कि कुछ टाइम बाद ये रिपीट होने लग जा रहे हैं, मतलब सेम जैसे आ रहे हैं। तो ये क्या कर रहा है आपका पीरियोडिक टेबल की तरह एक तरीके से क्या कर रहा है, पीरियोडिक टेबल के जैसे इसे आप मान सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, ये वाला टॉपिक आपका यहाँ पे खत्म होता है, एस यू थ्री सिमेट्री और एट फोल्ड वे वाला। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक के संग, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।